ईरान किसी भी वक्त कर सकता है इज़राइल पर हमला। यूनिट तैयार है, हमला कैसे किया जाना है वो बात प्लान हो चुकी है। अब सिर्फ इंतजार है समय और तारीख का कि बदला ईरान इज़राइल से कैसे लेता है। देखिए, हाल के दिनों में जिस तरह से सीरिया के वाणिज्य दूतावास के ऊपर हमला हुआ था और इसमें ईरान के शीर्ष नेतृत्व के सहित जनरल सहित सात लोग मारे गए थे, अब उसके बाद से ईरान कैसे हमला करें इज़राइल के ऊपर लगातार इस प्लानिंग में जुटा हुआ है और बाकायदा अमेरिका की तरफ से ये बातें कही जा रही हैं। लेकिन साथ ही अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि ईरान इज़राइल के ऊपर सीधा हमला नहीं करेगा, खुद हमला नहीं करेगा, बल्कि इसके लिए किसी संगठन का सहारा लिया जा सकता है। और अब रिपोर्ट्स यही बता रही हैं कि ईरान ये जो हमला करेगा वो हमला वो कर सकता है प्रॉक्सी मिलिशिया के जरिए। ये दरअसल एक संगठन है और इसी संगठन का इस्तेमाल ईरान अब इज़राइल के ऊपर हमले के लिए करने वाला है। बताया जा रहा है कि ड्रोन तैयार हो चुके हैं, रॉकेट से हमला किया जाएगा, लेकिन अभी थोड़ा इंतजार ईरान की तरफ से किया जा रहा है। ऐसी भी खबरें हैं जो अमेरिका की तरफ से भी बताई जा रही हैं कि रमजान का महीना बीत जाए, ये इंतजार ईरान की तरफ से किया जा सकता है, लेकिन इस बात की पुष्टि नहीं की गई है। मतलब रमजान का महीना बीतने के बाद ही ईरान हमला करेगा इज़राइल के ऊपर, ऐसी कोई पुष्टि किसी रिपोर्ट में नहीं की गई है। पर अमेरिका भी अभी इस वक्त डरा हुआ है क्योंकि किसी भी तरह का दो देशों का एक और युद्ध विश्व अभी झेल नहीं सकता है। अच्छा, खबरें ये भी हैं कि ईरान भी नहीं चाहता है कि वो किसी तरह इस हमले में फंसे, लेकिन हाँ, जो हमला उसके ऊपर किया गया है उसका वो बदला भी लेना चाहता है। मतलब सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे, कुछ ऐसी ही रणनीति ईरान इस वक्त बनाने में लगा हुआ है। और खासकर इसलिए भी कि ईरान को ये लग रहा है कि अगर अटैक डायरेक्ट हमारी तरफ से हुआ तो फिर युद्ध भी तय है। इसके साथ साथ ये संभावना भी इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि ईरान पूरी तरह से सक्षम शायद इज़राइल को मजा चखाने में ना हो, और ऐसी स्थिति में अगर युद्ध होता है या डायरेक्ट अटैक किया जाता है ईरान की तरफ से इज़राइल के ऊपर और मुंह की अगर ईरान को ही खानी पड़ती है तो फिर ये और ज़्यादा चिंताजनक स्थिति ईरान के लिए हो जाएगी। मतलब उसकी आ, उसकी जो भद है वो भी पिटेगी, जो इमेज है वो डाउन होगी, अपमान उसका कहीं ना कहीं होगा और वो भी खुद के ही चलते। तो इसीलिए ईरान ये बिल्कुल नहीं चाहता है कि इज़राइल पर हमला करके वो खुद फंसे, लेकिन ये भी ज़रूर है कि ईरान बदला लेना चाहता है। तो वो समय क्या होगा, वो जगह क्या होगी जहां से हमले को अंजाम दिया जाता है, ईरान क्या अपनी ही भूमि का इस्तेमाल करेगा, सीरिया का इस्तेमाल करेगा, ये सब अभी सवालों के घेरे में है। लेकिन अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट ये साफ साफ तस्दीक कर रही है कि ईरान इज़राइल से बदला जरूर लेगा।